हेलो व्यूअर्स, आज हम पढ़ेंगे the story of fidgety Phillip, एक बेचैन फिलिप की कहानी। इसको लिखा है हेनरिक हॉफमन ने। अब हेनरिक हॉफमन एक जर्मन साइकेट्रिस्ट थे, यानी कि मनोचिकित्सक थे, ठीक है। उन्होंने कुछ किताबें लिखी जिसमें एक मशहूर किताब है डेर स्ट्रुवेलपीटर, ठीक है। और जो आज हम कविता पढ़ने जा रहे हैं ये कविता इसी किताब में लिखी हुई है। Introduction to the poem. The story of Fidgety Phillip is about a boy who can't sit still and ends up falling off his chair as a result. Okay, जो कविता में कहानी है ये लड़के के बारे में है जो टिक के नहीं बैठता था और आखिर में वो कुर्सी से नीचे गिर जाता है। Designed as an educational story for children, its aim is to put children off fidgeting. यानी कि इसका जो उद्देश्य है बच्चों को शिक्षा देना है ताकि वो अपने फालतू हिलने डुलने की आदत को ख़त्म कर दें। Hoffmann's main aim was to scare children through his story so that they would stop misbehaving as a result. यानी कि हॉफमैन का मुख्य उद्देश्य ये था कि वो डरावनी कहानी सुनाकर बच्चों को सीधे रास्ते पर लेकर आएं ताकि वो दुर्व्यवहार करना छोड़ दें। Summary, Philip is having dinner with his parents. अब फिलिप अपने माता-पिता के साथ खाना खा रहा है। However, he can't stop fidgeting and swings on his chair. लेकिन वो टिक के नहीं बैठता। फिजिटिंग यानी कि वो हिलता रहता है। स्विंग्स ऑन हिज चेयर यानी कि वो अपनी चेयर पर बैठ के स्विंग यानी कि आगे पीछे हिल रहा है। His parents are getting increasingly angry about this. Philip, I am getting cross. यानी कि उसके माता-पिता बहुत ज़्यादा गुस्सा कर रहे हैं और वो कहते हैं फिलिप हमें गुस्सा आ रहा है। Philip however does not stop swinging on his chair. लेकिन दूसरी तरफ फिलिप है, वो सुनता ही नहीं अपने माँ बाप की बात, वो तो हिले ही जा रहा है चेयर पर। Instead he keeps vigorously swinging on his chair until he finally loses his balance. और वो और भी बुरी तरह से कुर्सी पर हिलने लगता है जब तक कि वो गिर नहीं जाता, यानी कि उसका संतुलन खो जाता है और क्या है वो गिर जाता है। His chair tumbles backward and Philip falls off the chair. अब जो उसकी चेयर है वो पीछे की तरफ गिरती गिरती है और वो गिर जाता है। He desperately tries to cling onto the bed tablecloth, hoping this would save him for, from falling. अब उसको गिरते गिरते वो टेबल क्लॉथ का जो कपड़ा होता है, टेबल के ऊपर जो कपड़ा होता है, वो उसको पकड़ लेता है, सोचते हैं मैं बच जाऊंगा, लेकिन हालात और भी ज़्यादा बदतर हो जाते हैं क्योंकि टेबल के ऊपर जो सारी चीज़ें हैं वो सारी उसके ऊपर आ जाती हैं। However, this makes matters even worse as Philip ends up pulling the whole tablecloth off the table, क्योंकि इससे हालत बहुत ज़्यादा बिगड़ जाती है और वो सारी, सारा टेबल क्लॉथ के ऊपर जो सारी चीज़ें हैं उसके ऊपर आ गिरती हैं।
He ends up on the floor covered in food, plates, cutlery and tablecloth while his parents look on aghast. यानी कि आखिर में वो फर्श पर गिरता है और वो उसके ऊपर सारा खाना, प्लेट्स, ठीक है ना, डिश, बर्तन, उसका कपड़ा सब उसके ऊपर गिर जाते हैं और जबकि उसके जो पेरेंट्स हैं वो बहुत ही हैरानी से उसको देखते हैं। इसकी राइम स्कीम है A A B B C C. Difficult words हम पता कर लेते हैं। लिटिल जेंटल मतलब मतलब एक छोटा अच्छे व्यवहार करने वाला बच्चा। सिट स्टिल मतलब शांत बैठना। गिगल्स हंसना। रॉकिंग हॉर्स एक तरह का खिलौना होता है। नॉटी शरारती, रेस्टलेस बेचैन, रूड एंड वाइल्ड बदतमीज़, स्क्रीम्स चिल्लाना, मैटर्स वर्थ हालात ख़राब होना, फ्रेट मतलब चिंता, टम्बलिंग डाउन गिरना, डिसग्रेस बेइज्जती, बिहेवियर व्यवहार, टेरिबल खतरनाक, वंडर हैरान, माइट ताकत, फिजटी यानी कि अनेबल टू स्टे स्टिल यानी कि बहुत ही हिलना जुलना, ठीक है, टिक के ना बैठना, स्नैप्ड टूट जाना, ग्रेव मतलब गंभीर, बैर मतलब खाली, टिल्ट्स मतलब हिलना, रिगल्स मतलब अपनी बॉडी को ट्विस्ट करना, हिलाना, क्रॉस का मतलब होता है गुस्सा, फ्रॉन का मतलब भी गुस्सा। Story of fidgety Phillip, चलिए अब इसकी एक्सप्लेनेशन पढ़ते हैं। Let me see if Philip can be a little gentleman. चलो आज देखते हैं फिलिप एक छोटा जेंटलमैन यानी कि एक अच्छा बच्चा बनता है या नहीं। Let me see if he is able to sit still from once and table. चलो आज देखते हैं आज वो टेबल पर टिक कर बैठता है या नहीं। Thus spoke in earnest tone the father to his son. इस तरह पिता ने अपने बेटे को बहुत ही उत्सुकता के साथ कहा। And the mother looked very grave to see Philip so misbehave. लेकिन उसकी जो माँ थी वो बहुत ही ज़्यादा गंभीर थी क्योंकि वो फिलिप जो था वो मिसबिहेव दुर्व्यवहार कर रहा था। But Philip he did not mind, his father was so kind. लेकिन फिलिप को कोई फ़र्क ही नहीं पड़ रहा था, क्यों? क्योंकि उसके जो पिताजी थे वो बहुत ज़्यादा दयालु थे। ही रिगल्ड, देखो ये है ना रिगल्ड मतलब ये हिल रहा था, ट्विस्ट कर रहा था अपनी बॉडी को, टिक के नहीं बैठ रहा था। गिगल्ड और वो हंस रहा था, कौन? Philip. And then I declare, यानी कि पिताजी ने कहा अब मैं देख रहा हूँ। Swung backward and forward and tilted his chair, यानी कि अब जो फिलिप है चेयर पे बैठकर आगे पीछे है ना चेयर को हिला रहा है। Just like any rocking horse, देखो ये रॉकिंग हॉर्स बोलते हैं, यानी कि जैसे आगे पीछे जा रहे हैं ना ये, इसी तरह से वो कुर्सी पर जो फिलिप है आगे पीछे कर रहा है। Philip I am getting cross, Philip मुझे गुस्सा आ रहा है। See the naughty restless child, देखो इस शरारती और बेचैन बच्चे को, growing still more rude and wild, अरे ये तो बहुत ही ज़्यादा और भी जंगली होता जा रहा है। Till his chair falls over quite, अब जब तक उसकी कुर्सी नहीं गिर जाती। Philip screams with all his might, अब वो अपनी पूरी ताकत से चिल्लाता है फिलिप, क्यों? क्योंकि वो गिर जाता है। Catches at the cloth but then that makes matters worse again, लेकिन वो गिरते गिरते जो टेबल के ऊपर कपड़ा होता है उसको पकड़ लेता है, लेकिन इससे जो हालात हैं और भी ज़्यादा बदतर हो जाते हैं। क्यों? Down upon the ground they fall, glasses, bread, knives, forks and all. क्योंकि जब वो ग्राउंड पर गिरता है तो उसके साथ सारे जितने भी कच के गिलास हैं, ब्रेड है, चाकू हैं, कांटे हैं, वो सारे उसके ऊपर गिरते हैं। How mama did fret and frown when she saw them tumbling down. मतलब मम्मी को बहुत ही ज़्यादा गुस्सा आता है जब वो देखते हैं कि सारी चीज़ें नीचे गिर गईं। And papa made such a face. अब पापा की भी कभी चेहरा गुस्से वाला हो जाता है। Philip is in sad disgrace. अब इसकी वजह से फिलिप को बेइज्जती का सामना करना पड़ता है, उसकी बेइज्जती हो जाती है, डिसग्रेस हो जाता है वो। Where is Philip, where is he? भाई फिलिप कहाँ है, कहाँ गया वो? Fairly covered up you see, देखो ये तो ढका हुआ है। Cloth and all are lying on him, देखो कपड़ा और सारी चीज़ें इसके ऊपर गिरी हुई हैं। He has pulled down all upon him, उसने सारी चीज़ें अपने ऊपर गिरा ली हैं। किसने? फिलिप ने। What a terrible to do, कितना खतरनाक, कितना भयानक दृश्य है। Dishes glasses snapped in two, देखो जो प्लेट्स हैं, जो कच के गिलास हैं, सारे दो हिस्सों में टूट गए। Here a knife and there fork, देखो ये चाकू ये पड़ा, कांटा ये पड़ा। Philip this is naughty work, ये फिलिप ये तो तुम्हारी बहुत ही शरारती भरा काम है। Table also bare and ah, अब क्योंकि टेबल तो खाली हो गया, क्योंकि उस पर जो सारी चीज़ें वो तो सारी नीचे गिर गईं। Poor papa and poor mama look quite cross and wonder how, लेकिन बेचारे मम्मी और पापा क्या हैं, बहुत ही ज़्यादा हैरान हैं। वो सोच रहे हैं they shall make their dinner now, अब वो अपना जो डिनर है वो कैसे बनाएंगे, क्योंकि सारा डिनर तो ज़मीन पर पड़ा है। Question answers, what kind of a boy a Philip is, यानी कि फिलिप किस तरह का लड़का है। फिलिप एक बहुत बेचैन लड़का है जो कि अच्छा व्यवहार नहीं करता, हालांकि उसके पेरेंट्स को बार-बार कहते रहते हैं कि सही व्यवहार करो। Why does the speaker want the person to sit at the table, यानी कि जो स्पीकर है, यानी कि जो बोलने वाला है, यानी कि उसके जो पिताजी, उसको टेबल पर टिक कर बैठने के लिए क्यों कहते हैं? क्यों? क्योंकि वो टेबल के ऊपर बैठकर वो खाना खा ले, इसलिए उसको वो टेबल पर बैठने के लिए कहते हैं। The speaker wants Philip to sit at the table to eat his food, खाना खाने के लिए। What did he do with the chair, अब फिलिप ने चेयर के साथ क्या किया? He swung the chair forwards and backwards and tilted up like a rocking horse. लेकिन फिलिप ने चेयर के ऊपर बैठा और उसको आगे पीछे हिलाने लगा, बिल्कुल रॉकिंग हॉर्स की तरह। How did his mother react, उसकी माँ का रिएक्शन क्या था, क्या प्रतिक्रिया थी? His mother was very serious and became very angry when he didn't sit still at the table, यानी कि वो बहुत ज़्यादा गंभीर थी और उनको बहुत ज़्यादा गुस्सा आ गया जब वो फिलिप टिक कर टेबल पर नहीं बैठ रहा था। What was terrible thing to do, वो भयानक चीज़ क्या थी? As Philip was falling down he pulled the table cloth down with him. अब जैसे ही फिलिप नीचे गिरा उसने अपने साथ टेबल क्लॉथ का कपड़ा भी हाथ में ले लिया। Everything on the table wall also fell down and that was a terrible thing to do. और जो सारी चीज़ें थीं उसके तो सारी फर्श पर गिर गईं और यही चीज़ थी बहुत भयानक। Name the things that broke in the poem. कौन कौन सी चीज़ें टूटती हैं हमें पता है, बर्तन हैं, डिशेस हैं, ग्लासेस हैं, कच्चे गिलास हैं, प्लेट्स हैं, ठीक है ना, ये सारी चीज़ें टूट जाती हैं पोएम के अंदर। I hope you understand. Thank you so much. Like, share and subscribe. Take care.